हेलो दोस्तों, param study point में आप सभी का स्वागत है। आज हम शुरू करने जा रहे हैं जो रेलवे में आपके प्रीवियस क्वेश्चन आए हुए हैं उनकी वीडियो। देखिए, पहला क्वेश्चन है आपका वेन डायग्राम का, इसमें दिया है आप लोगों को पहला विज्ञान, दूसरे में भौतिक विज्ञान, फिर तीसरे में जीव विज्ञान। तो देखिए वेन डायग्राम इसका कैसे बनेगा। जैसे कि आपका है भौतिक विज्ञान, भौतिक विज्ञान आपका ये हुआ, उसके बाद जीव विज्ञान आपका ये हुआ। लेकिन अगर बात करी जाए तो दोनों ही दोनों विज्ञान के एक क्या होते हैं, पार्ट होते हैं। तो इसमें आपका जो ऑप्शन होगा वो आपका डी राइट आंसर होगा। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। अब आपका है दूसरा सवाल है कोडिंग डिकोडिंग का। जैसे कि सी बराबर दिया है चौबीस। अब आपको लॉजिक आइडेंटिफाई करिए कि सी चौबीस कैसे हो सकता है। जैसे कि सी का अपोजिट क्या होता है आपका एक्स, तो सी का अपोजिट करा है इसने एक्स, और एक्स का नंबर दे रहा है आपको चौबीस, क्योंकि आपका एक्स जो होता है वो आप लोगों का चौबीस पर होता है एक्स। तो इस, इस फिर आगे ई वाई ई, ई की कोडिंग करी है फिर इसने छियालीस। देखिए ई का जो उल्टा होता है, ई का जो उल्टा होता है आपका जो होता है ई का उल्टा होता है वी, तो वी को कोड करा है वाई से आगे। फिर वाई का जो अपोजिट होता है वो होता है बी, तो इसका जो कोड करा है उसने दो करा है। फिर उसके बाद में ई, ई का जो अपोजिट होता है वो आप लोगों का होता है वी, फिर इसने कोड करा है बाईस से। देखिए तो बाईस बाईस चौवालीस और दो आपका छियालीस, तो यहाँ पे छियालीस हो गया। उसके बाद आपको आपसे जो पूछा गया है एफ ओ एक्स, तो आप एफ का उल्टा यू होता है, तो यू होगा आपका बाई इक्कीस पे। उसके बाद ओ जो ओ का जो अपोजिट होता है वो होता है आपका एल, तो एल होगा आपका बारह पे। उसके बाद में एक्स, एक्स का अपोजिट होगा आपका सी, तो कितने हुए आपके भाई आपके इक्कीस, और उसके बाद बारह, इक्कीस और बारह कितने हो गए आपके तैंतीस, इक्कीस और बारह आपके तैंतीस। उसके बाद आपके तैंतीस और एक्स का उल्टा सी, तो तैंतीस और प्लस तीन कितने हो गए आपके छत्तीस। तो इसका राइट आंसर क्या हो रहा है आप लोगों का छत्तीस। चलिए आगे, जैसे कि आपका फिर कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है, जैसे कि L E G E N D को लिखा है इसने बारह पाँच सात पाँच एक चार चार, तो आपसे पूछी गई है T R E N D trend की कोडिंग क्या होगी। जैसे एल एल, उसके बाद में ई, फिर आपका जी, उसके बाद में ई, फिर एन और डी। तो देखिए इसके पहले हम क्या लिखते हैं, नंबर जो आपके अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार होते हैं। जैसे कि एल होता है आपका बारह पे, उसके बाद पाँच और उसके बाद सात, उसके बाद आप लोगों का पाँच, फिर आपका चौदह, फिर आपका चार। तो कहने का मतलब ये हुआ इसकी डायरेक्ट डायरेक्ट जो कोड कर रहा है वो आपके नंबरिंग से कोड करा है। तो आपसे बोला है क्या की कोडिंग बोली है, आपसे बोली है कि T R E R E N और डी, ट्रेंड की कोडिंग क्या होगी। तो टी जो होता है आपके, आपका होता है बीस पे, आर होता है आपका अठारह पे, ई जो होगा आपका पाँच पे, एन जो होगा आपका चौदह पे और डी जो होगा आपका चार पे। तो बीस अठारह, बीस अठारह इक्यावन चौवालीस, बीस अठारह इक्यावन चौवालीस कौन सा ऑप्शन हुआ आपका, डी। तो चलिए दोस्तों आगे, अब अगला क्वेश्चन है आपका एनालॉजी टेस्ट से। देखिए एनालॉजी टेस्ट में क्या होता है, जब आपको थोड़ा जीके का ज्ञान होना चाहिए। जैसे कि आपका पेट्रोल, पेट्रोल जो है आपका गाड़ी में, गाड़ी से पेट्रोल का संबंध गाड़ी से है। इस प्रकार बिजली का संबंध किससे होगा, तो आपका बल्ब से होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। चलिए आगे देखिए, अब आपका जो है सवाल है आपका क्या हुआ है, ये आया आपका सीरीज से, और आपसे पूछा गया है कि बताइए निम्न में से कौन सी संख्या गलत है या कौन सा गलत पद है। ठीक है दोस्तों, अब आपका ये क्या है, सीरीज का सवाल है। तो सीरीज को क्वेश्चन करने से पहले हमें एक से लेके पंद्रह तक घन याद होने चाहिए और उसके बाद एक से लेके तीस तक वर्ग याद होने चाहिए और उसके बाद एक से लेके कम से कम बीस तक तो पहाड़े ही, पहाड़े भी याद होने चाहिए। क्या पहाड़े। उसके बाद में आप आसानी से इनको कर सकते हैं सीरीज को। तो जैसे कि हम देख रहे हैं, और देखो इनके नियम होते हैं, पहले हम लगाते हैं घन पे, उसके बाद वर्ग पे, फिर गुणा पे, फिर भाग, उसके बाद जोड़, फिर घटाना। तो सबसे पहले घन, तो एक का घन होता है आपका एक। उसके बाद बात करी जाए दो का घन जो होता है आपका, वो दो का घन होगा आपका आठ। उसके बाद बात करी जाए तीन, तो तीन का जो घन होता है दोस्तों वो होता है आपका सत्ताईस। अब आपका है तीन के बाद आपका पाँच, क्योंकि आपको पता है कि पाँच का घन होता है एक सौ पच्चीस। कितना हो जाएगा आप लोगों का एक सौ पच्चीस। तो पाँच का घन जो हो गया आपका एक सौ पच्चीस। उसके बाद बात करें जाए तो देखो एक, फिर आपका दो, फिर आपका तीन, आपका पाँच। तो इसका मतलब इन चीज़ों को देख के लग रहा है ये आपके प्राइम नंबर। देखिए आपका सात का जो घन होगा वो आपका होगा तीन सौ तैंतालीस।
उसके बाद क्या है आपका ग्यारह का, तो ये जो लगे हैं आपके अभाज्य संख्या है, ग्यारह का घन आपको पता है कि तेरह से इकतीस होता है, तो इसमें कौन सा अलग हो गया आपका तीन सौ बयालीस। ठीक, तो ये संख्या जो है आपकी गलत है। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए आपका है दिशा दूरी का क्वेश्चन, तब भी याद रखना अगर आपसे पूछ रहा है कि व्यक्ति किस दिशा में जा रहा है या व्यक्ति का मुख किस दिशा में है, तो सबसे पहले क्या देखिए, आपको सबसे पहले दिशा दी है कि उत्तर की ओर, तो क्या है नॉर्थ, नॉर्थ की ओर कोई व्यक्ति चलता है, ठीक है जी। उसके बाद बोला है कि बाएँ मुड़ता है और तीन किलोमीटर चलता है, फिर से वह बाएँ मुड़ता मुड़कर लगातार चलता है। अब व्यक्ति किस दिशा में जा रहा है, तो जैसे कि आपसे बोला गया है बायां, <coughs> तो बायां नब्बे डिग्री घुमाएँ, और उसके बाद फिर आपसे बोल रहा है बायां, तो बायां भी फिर आप नब्बे डिग्री बाएँ यानी बाएँ घुमाएँ। तो कहने का मतलब है अब, अब आपका क्या है लेफ्ट लेफ्ट है तो एक साथ जुड़ जाएँगे, तो लेफ्ट से कितना हो जाएगा अब आपका एक सौ अस्सी डिग्री, और हम नॉर्थ से एक सौ अस्सी डिग्री यानी एंटी क्लॉकवाइज नॉर्थ से घुमाते हैं तो आपका क्या हो जाएगा साउथ। तो, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा साउथ का मतलब दक्षिण दिशा, तो इसका क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। आगे चलिए जैसे अब फिर आपका दिशा दूरी का फिर अगला क्वेश्चन आया। देखिए इसमें बोला गया है प्रणीता उत्तर दिशा में जाती है और फिर दाएँ मुड़ती है, दोबारा से दाएँ मुड़ती है, फिर बाएँ मुड़ती है। अब प्रवृत्ता परिणता किस दिशा में जा रही है, तो आपका फिर पहले जैसा क्वेश्चन हुआ, जैसे कि आपका नॉर्थ लिखे यहाँ पे, और उसके बाद क्या पहले मुड़ रही है दायां, तो दायां वो मुड़ रही है तो 90 डिग्री घुमाइए। उसके बाद फिर क्या बोला, फिर दोबारा दायां है तो दायां लिखा आपने, फिर 90 डिग्री, फिर उसके बाद फिर बाएँ मुड़ रही है तो बाएँ कितना 90 डिग्री। अब जो आपके दाएँ बाएँ हैं उनको आप काट दीजिए, जैसे कि लेफ्ट और राइट हमने काट दिए तो आपका बचा राइट। दोस्तों अब यहाँ से दाएँ घुमाना है कितना 90 डिग्री, 90 डिग्री नॉर्थ से देखिए कि 90 डिग्री दाएँ की तरफ होगा। अब नॉर्थ से 90 डिग्री दाएँ घुमाएँगे तो आपका क्या हो जाएगा पूरब, तो आपका क्या हो जाएगा उत्तर इसमें ऑप्शन ए, क्या हो जाएगा आपका पूरब। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। ये, ये आपका पूछा गया है आरपीएफ में कि इसमें कितने त्रिभुज हैं। देखिए दोस्तों किस अगर इस प्रकार का कोई भी आपकी फिगर होती है, जैसे एक दो तीन चार, तो इसका मतलब चार में गुणा करें आप दो, तो यहाँ से कितने हुए आपके आठ।
अब बात रही आपके आठ, नौ, उसके बाद दस, फिर आपका ग्यारह, फिर आपके बारह। तो किसमें ट्रायंगल हुए हैं, कितने इसमें बारह, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। अब फिर आया है आप लोगों का कि इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी है। देखिए दोस्तों, देखो एक दो तीन चार, तो कितने हो गए यहाँ से आपके आठ तो इसके हुए। उसके बाद तीन होते हैं हमारी ये वाली फिगर के, ये जो है आपके तीन। उसके बाद तीन होते हैं हम ये वाले। तो दोस्तों देखिए कैसे होते हैं तीन, ये आपके कोई त्रिभुज है इस प्रकार का, तो यहाँ से ये वाला बीचों बीच लाइनिंग गई, तो एक आपका ये हो गया, दूसरा ये, और बात करी जाए एक आपका बड़ा वाला, तो कितने त्रिभुज हुए तीन, इसलिए हम कहते हैं इसमें तीन यहाँ के हुए। उसके बाद तीन आप लोगों के ये हुए, तीन आप लोगों के ये हुए। उसके बाद बात करी जाए तो तीन आप लोगों के ये हुए। उसके बाद बात करी जाए तो तीन आप लोगों के ये हुए, तो कितने हो गए तीन, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह और तीन हो गए आपके चौदह, चौदह और तीन हो गए आपके सत्रह, और तीन बीस और तीन तेईस, और एक आपका ये होगा चौबीस, एक आपका ये होगा पच्चीस। लेकिन दोस्तों एक आपका ये रहा, कौन सा वाला, एक आपका यहाँ से अगर बात करी जाए यहाँ से ये वाला, ये, ये वाला, इसको पूरा ले जाएं यहाँ से ये वाला यहाँ तक, ये, ये, ये वाला, ठीक है दोस्तों। तो कितने हो गए आपके भाई छब्बीस। और बात करी जाए एक आपका बड़ा वाला जो यहाँ से ये है आप लोगों का ये, ठीक है दोस्तों। तो कितने हुए इसमें सत्ताईस, तो आपका कितने हैं इसमें सत्ताईस ही इसका राइट आंसर ऑप्शन सी। चलिए दोस्तों आगे देखिए, अब आपका है कैलेंडर का क्वेश्चन। देखिए आपसे बोला गया है कि उनतीस मार्च दो हज़ार बीस को कौन सा दिन होगा। तो इस केस में क्या करते हैं, सबसे पहले हम लीप चेक करते हैं। जैसे कि आपके दो हज़ार बीस बिल्कुल लीप है, जैसे यहाँ पे देख रहे हैं हम कि दो हज़ार बीस आपकी लीप है, चार से डिवाइड करें बीस को तो चार से कट जाएगी, तो इसका मतलब आपकी लीप वर्ष है। तो आपको क्या करना है, हमेशा इससे एक साल कम, जैसे हम लिखेंगे हैं दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि दोस्तों हमारी दो हज़ार बीस अभी कंप्लीट नहीं हुई है। आगे इससे हमेशा एक साल कम लिखिए, फिर उसके बाद चार चार सौ के पेड़ बनाए हम लोगों ने, चार चार सौ के कितने पेड़ बने पाँच, उसके बाद में उन्नीस, उन्नीस हो गई है। अब उन्नीस को देखो दो हज़ार, दो हज़ार उन्नीस के बीच कितने लीप आए होंगे चार, डायरेक्ट यहाँ पे चार से डिवाइड करो, चार चौक सोलह, तो चार हो गया हमारी लीप वर्ष। उसके बाद जनवरी, फिर आपका फरवरी, उसके बाद आपका मार्च। तो यहाँ पर इस तरीक़ा से करा है। देखो आपका क्या फर जनवरी, अगर हमारी कोई भी महीना होता है, अगर हमारा कोई महीना इकतीस का है, अगर हम उसमें सात से डिवाइड कर रहे हैं तो हमारा तीन शेष कोड जो होगा उसका तीन। अगर कोई महीना हमारा तीस का है और सात से डिवाइड करेंगे तो हमारा कोड क्या हो जाएगा उसका दो। अगर कभी-कभी फरवरी आपके अट्ठाईस की होगी, कभी-कभी उनतीस की, अगर वो अट्ठाईस की होती है सात से डिवाइड करेंगे तो आपके जीरो, और कभी-कभी केस में एक की। जब आपका लीप वर्ष होगा तब आपकी फरवरी एक ली जाएगी उस केस में, जैसे कि उनतीस की होती है तो एक आपका ये। तो जनवरी का तीन। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे 2020 लीप है, लीप है तो इसका एक, उसके बाद मार्च, मार्च में कितनी तारीख है उनतीस, तो सेम के सेम डेट लिखे यहाँ पे उनतीस तारीख। देखिए दोस्तों अब 400 का कोड होता है जीरो, 400 का जीरो और गुणा करेंगे हम पाँच में तो सारी क्या हो जाएगा आपकी जीरो। अब देखिए जो आपके सात से बड़े हैं उनको काट लीजिए, देखिए या जोड़ सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे जोड़ेंगे, उन्नीस और चार कितने हुए आपके, उन्नीस और चार आपके तेईस, तेईस और तीन कितने हो गए आपके छब्बीस और एक सत्ताईस। तो सत्ताईस को अगर मैं सात से डिवाइड करता हूँ तो सात या इक्कीस, एक सात या इक्कीस और कितने बचे छः, छः तो ये बचे हमारे, लेकिन सात से इसको डिवाइड सात चौक अट्ठाईस प्लस के एक तो कितने हो गए सात, और सात जब आपका सात को सात से डिवाइड करेंगे तो आपके जीरो, और जीरो पे जो कोड होता है हमारा क्या काय का होता है संडे, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर रविवार। तो रविवार कौन से ऑप्शन में, फर्स्ट ऑप्शन ओनली। ठीक, तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। देखिए फिर आपका कैलेंडर का क्वेश्चन है, आपसे बोला गया कि पाँच फरवरी 2018 को सोमवार था, तो बताइए कि पाँच फरवरी 2009 को सप्ताह का कौन सा दिन था। ठीक है दोस्तों चलते हैं। आपसे क्या बोला है कि पाँच फरवरी 2009 को दिन पूछा गया है तो क्या होगा। ठीक, लेकिन आगे क्या बोला है कि पाँच फरवरी, पाँच फरवरी 2018 का जो दिन दिया है वो आपको दिया है सोमवार। ठीक है दोस्तों, क्या दिया है सोमवार। तो कहना का मतलब ये है, तो यहाँ से सबसे पहले देखें कि कितने सालों का अंतर हुआ। भाई नौ सालों का अंतर हुआ है और नौ सालों के बीच में आपकी लीप वर्ष रहे होंगे। कौन सी, एक तो रही है आपकी नौ तो नहीं आठ होती है, और आठ के आगे आते हैं तो एक होगी बारह, बारह के बाद आपके सोलह, तो दो हो गया आपकी लीप वर्ष। कौन कौन सी, एक तो हो गया आपकी बारह, फिर बारह के बाद में आपकी सोलह, तो दो हो गई लीप, तो नौ और दो कितने हो गए आपके ग्यारह। कितना होगा दोस्तों ग्यारह, और डिवाइड करिए आप सात से, तो कितना करना है सात से आपका सात एकम सात, इसका मतलब चार, चार शेष का, चार शेष बचे हैं दोस्तों। शेष अब कहने के बाद ये है हमें दो हज़ार नौ नौ में पूछा गया है तो हम क्या करेंगे, पीछे जाएँगे। अब सोमवार का होता है कोड एक और माइनस करेंगे चार, तो माइनस के बचे तीन, जब भी आपके माइनस के बच जाते हैं तो आप उसमें प्लस जोड़ोगे और सात करोगे। अब सात करने के बाद में चार, और चार पे देख रहे हैं तो आपका अब देखो सोमवार एक, मंगल दो, बुध तीन और चार पे आपका बृहस्पतिवार। क्या ऑप्शन है बृहस्पतिवार है? बिल्कुल है जी, तो आपका option B, B right answer हो जाएगा इसका। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि इसमें सिलॉक्स का क्वेश्चन है आपका। इसमें क्या है, जैसे कि सभी महिलाएँ फूल हैं और सभी फूल वृक्ष हैं। तो दोस्तों जो सभी में होता है वो आपका होता है हंड्रेड और लास्ट का आपका फिफ्टी। उसके बाद सभी हैं तो आपका हंड्रेड शुरू का, शुरू का हंड्रेड और उसके बाद लास्ट का आपका फिफ्टी। दोस्तों याद रखना हम जो काटते हैं हंड्रेड फिफ्टी को काट सकते हैं। जैसे कि सभी फूल और यहाँ पे फूल आपका हंड्रेड और यहाँ पे फिफ्टी है, तो हंड्रेड फिफ्टी से आप हंड्रेड फिफ्टी काट दोगे तो यहाँ से क्या बनेगा, सभी महि-, महिलाएँ वृक्ष हैं। क्या आपका निष्कर्ष में है सभी महिलाएँ वृक्ष हैं? जी बिल्कुल। तो इसका मतलब फर्स्ट अभी तो इसका राइट है, फर्स्ट राइट हो चुका है। बात करी जाए दूसरा, सभी वृक्ष महिलाएँ हैं। देखिए दोस्तों सभी वृक्ष, देखो दोस्तों हम कभी भी फिफ्टी को हंड्रेड नहीं लिख सकते। क्यों नहीं लिख सकते? वही वाली बात हुई, अगर हम किसी को पचास रुपये देते हैं तो क्या उससे हम सौ रुपये मांग लेंगे? जी नहीं। तो यहाँ पे कहने की बात है आपका जो निष्कर्ष सही होगा ओनली फर्स्ट। अब देखिए फर्स्ट ऑप्शन कौन सा है जिसमें आपका ओनली केवल निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण करता है, तो ऑप्शन नंबर डी। तो इसका दोस्तों ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका डी। चलिए आगे देखिए, अब फिर आपका सिलॉक्स का क्वेश्चन आ गया है। देखो सभी बिस्कुट बाजार हैं, तो सभी वाली चीज़ क्या पहले हंड्रेड और लास्ट में आपकी फिफ्टी, तो यहाँ पे आपका हंड्रेड और लास्ट में आपकी फिफ्टी। देखिए दोस्तों हंड्रेड फिफ्टी से हंड्रेड फिफ्टी आप काट सकते हैं, तो आपका सभी बिस्कुट अनाज हैं। क्या सभी बिस्कुट अनाज हैं? बिल्कुल जी, इसका मतलब पहला राइट है। सभी अनाज, सभी अनाज बाजार हैं, नहीं सभी अनाज बाजरा हैं। ठीक है दोस्तों, अब देखिए तो सभी अनाज, देखो आपका जो है अनाज है यहाँ पे फिफ्टी और ये क्या कर रहा है हंड्रेड, तो इसका मतलब ये तो गलत हो जाएगा सेकंड वाला, क्योंकि हमने अभी बताया था कि हम फिफ्टी को कभी भी हंड्रेड नहीं लिख सकते, ठीक, और लिखा जाए, लिख रहा है तो इसका मतलब गलत माना जाएगा, जो कि आपका यहाँ पर लिखा गया है तो इसका मतलब गलत हुआ। अब देखिए आपका एक ऑप्शन ऐसा होगा जिसमें केवल फर्स्ट अनुसरण कराया, तो ऑप्शन नंबर सी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों का सी। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। अब देखिए आपका पजल का क्वेश्चन है। देखिए ए बी सी डी और ई एक बेंच पर बैठे हैं, बी के बगल में ए बैठा है। ठीक है दोस्तों, चलो जी ठीक है। बी के बगल में देखो यहाँ पे पाँच दोस्त हैं। ठीक है ना, ठीक है जी। अब देखिए दोस्तों पाँच दोस्त को बैठाने हैं आपको एक बेंच पे। ठीक, देखिए अब इसने क्या बोला है, बी के बगल में ए बैठा है। ठीक है जी दोस्त, बी के बगल में, बी के बगल में कौन है आपका ए। ठीक है, ए यहाँ पर भी हो सकता है एक केस में, और एक केस में ले लेता हूँ यहाँ पर कि बी के बगल में एक आपका यहाँ पर अगर बी है तो आपका ए यहाँ पर भी होता है। दो पॉसिबिलिटी हैं। अब चल देंगे, ये आइडेंटिफाई हो गया, ये वाली देखते हैं, पहली हो गया दूसरी वाली। आगे बोला गया है डी के बगल में सी बैठा है। ठीक है दोस्तों, डी के बगल में देखो जी, डी के बगल में कौन बैठा है आपका सी बैठा है। अब सी एक जगह यहाँ पे है तो क्या पता है सी डी, डी के बगल में सी बैठा है, डी के बगल में सी बैठा है, ऐसे भी हो सकता है। लेकिन आगे चलते हैं, आगे क्या बोला है, ई के साथ डी नहीं बैठा है। ठीक है दोस्तों, ई के साथ में डी नहीं बैठा है। अब आपको याद रखना है कि ई के साथ में डी नहीं होने चाहिए, तो इसका मतलब डी ई जो बैठेगा आपका यहाँ पर बैठ सकता है, और एक केस में आपका ई यहाँ पर ही बैठ सकता है। चलते हैं आगे। अब आगे क्या बोला गया है, जो बेंच के बाएँ किनारे पर है। देखिए दोस्तों, बेंच के जो जो बोला गया है वो आपसे बोल रहा है ए के लिए, और जो बेंच के बाएँ किनारे पर है वो वाला ई, तो वो वाली पॉसिबिलिटी जो होगी आपकी संभावना वो सही हो जाएगी। यानी में आपका जो है ई जो है बाएँ पे बैठा है या इसमें वैसे, और ये क्या है आपका दाएँ पे, तो इसका मतलब ये वाली जो है बैठाना क्रम हमारा गलत हो चुका है, ये वाला सही होगा। किनारे पर बैठा है सी दाएँ छोर से दूसरे स्थान पर है। देखिए दोस्तों सी दाएँ छोर से दूसरे स्थान पर भी है, बिल्कुल सही है। बी और ई के दाएँ ए बैठा है। ठीक है दोस्तों, देखो बी और ई, बी और ई के दाएँ कौन बैठा है, ए यहाँ पर सही बैठा है। आगे ए और सी एक साथ में बैठे हैं। देखो दोस्तों ए और सी आपके यहाँ पर भी क्या है एक साथ में है, तो आपसे वो पूछा गया है तो ए किस स्थान पर बैठा है। देखिए दोस्तों बी और डी के बीच में बैठा है क्या, बी और डी के बीच में दो बैठे हैं, तो इसका मतलब ये तो गलत हुआ, पहला ऑप्शन तो गलत। लेकिन बात करी जाए दूसरे ऑप्शन की, बी और सी के बीच में, बी और आपके सी के बीच में क्या यह बैठा है? बिल्कुल बैठा है, तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? Only second, B option right answer. आगे चलते हैं, देखिए आगे फिर आपका क्या है का क्वेश्चन आया है, ये आपका है कथन का, कथन निष्कर्ष होते हैं। देखिए मैं मेरे कुत्ते को भोजन पसंद है, अनीता अपनी मित्र से कहती है। ठीक है दोस्तों, ठीक है जी। अनीता के पास एक कुत्ता है, बिल्कुल है, क्योंकि उसके कुत्ता है तो इसका मतलब है, तो इसका मतलब ये राइट। उसका कुत्ता भोजन के अलावा कुछ भी पसंद नहीं करता है। देखिए पसंद की बात इसमें बोली गई है, भोजन भी जो यहाँ पर पॉजिटिव बात बोल रहा है यहाँ पर, और यहाँ पे क्या है नेगेटिव। अगर बात पॉजिटिव है और नेगेटिव निष्कर्ष में दी जाती है तो वो गलत मानी जाती है। इसका मतलब दूसरा वाला गलत, ओनली फर्स्ट। तो फर्स्ट कौन से में है? केवल ऑप्शन डी में। तो आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी राइट आंसर। चलिए आगे, आगे फिर आपका कथन निष्कर्ष का क्वेश्चन है। जैसे इसमें यह है, मणि ने अपनी माँ से कहा सूप स्वादिष्ट है। निष्कर्ष क्या है? मणि की माँ ने सूप बनाया था। नहीं दोस्तों, किसी इसने मणि ने अपनी माँ से कहा सूप स्वादिष्ट है, इसका मतलब किसने बनाया है? मणि की माँ ने सूप बनाया है, नहीं, जबकि बनाया किसने सूप है आपका? मणि ने। ठीक है, मणि की माँ ने नहीं बनाया, तो इसका मतलब पहला तो गलत। अब बात करें जाए दूसरे में, मणि को सूप पसंद आया, मणि को बिल्कुल बोल रहा है शुरू में, देखिए दोबारा पढ़िए कथन को, मणि ने अपनी माँ से कहा सूप स्वादिष्ट है, इसका मतलब मणि को सूप पसंद आ रहा है तभी तो स्वादिष्ट बोल रहा है, तो इसका ओनली सेकंड सही, तो सेकंड सही जो है आपका ए ऑप्शन राइट आंसर है। देखिए दोस्तों आज के जो क्वेश्चन है हमारे यहीं ख़त्म होते हैं। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा इसका? ए, ए ऑप्शन होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना न भूलें। Okay, good bye.